तो देखिए भाई, बड़े ही शानदार तरीके से आपका DAB common था, DAB मैंने कॉमन लिया, ठीक है। तो क्या बचेगा देखिए, n plus 1 ना। अब ए चीज क्या है, ए चीज क्या है इसमें n plus 1 है तो इस साइड आ जाएगा, a minus b upon a plus 1 equal to d a b, तो d equal to क्या हो जाएगा, a minus b upon a b और a plus B. ये आपकी d की वैल्यू, सॉरी यहाँ आपको नहीं दिखेगा, आप यहाँ आगे देखिएगा, a minus B आपका total implies of implies of implies of implies of implies of implies of implies of, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये आपकी वैल्यू DAB है, तो आपकी टोटल वैल्यू क्या हो जाएगी, आप इसमें अगर देखेंगे तो आपकी वैल्यू हो जाएगी DAB equal to, ठीक है। अब क्या है, a minus B अपान क्या हो जाएगा, n plus 1, ठीक है। तो d equal to क्या हो जाएगा, a minus b upon a b n plus 1, ठीक। ये आपकी क्या हो जाएगी, d की वैल्यू हो जाएगी सेट ऑफ डिग्रीज। आप इसे देख भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। बड़े ही शानदार, बड़े ही उम्मीद के साथ मैं क्वेश्चन आपके सामने पेश किया हूं, ताकि आप लोगों की जोश भरा जो लैंग्वेज है वो आपको अच्छे तरीके से कंसेप्ट ऑफ क्लियर कर ले। यही आप अगर 1 upon b is the second term में ले लिया जाए n plus 2th term में, तो आप ये बोलोगे कि 1 अपान h1, अगर मैं 1 अपान अगर h1 की अगर वैल्यू कर निकालूं तो मेरे भाई आप ये बोलोगे कि 1 अपान h1 की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, 1 अपान a plus D होगा, तो 1 अपान ए हो जाएगा। डी की वैल्यू कितना पता है आपको, डी की वैल्यू a minus B, a आपकी वैल्यू ए बी और n plus 1 पता था, इस तरीके से। तो आप ए बड़े ही आसान तरीके से बोल सकते हो, बड़े ही आसान तरीके से इसका एक्सप्लेन भी कर सकते हो कि ए वैल्यू तो था ही, ए वैल्यू तो था ही। अगर मैं यही 1 अपान h2 अगर पूछ लूं, 1 अपान अगर मैं h2 पूछ लूं, तो आप किस तरीके से इसका आंसर देंगे। ये आपका 1 अपान ए था, ए हो जाएगा, और यही चीज 2 मल्टीप्लिकेटिव हो जाएगा a minus B और ए बी और n plus 1 हो जाएगा पूरे टॉपिक्स।
हो गया। ऐसे ही क्वेश्चन को जब आप आगे की तरफ बढ़ाएंगे, इस क्वेश्चन को 1 अपान S3 हो जाएगा और 1 अपान ए है तो 1 अपान ए हो जाएगा। और आप बड़े ही विनम्र, बड़े ही तीव्र गति के साथ बोल सकते हो, ए आपका 3 हो जाएगा, a minus b, a minus b और a b n plus 1 है तो n plus 1 हो जाएगा। विदाउट किसी कंसेशन, विदाउट किसी नंबर के साथ में आपकी ए वैल्यू बड़े ही शानदार तरीके से बताई जा रही है और आपको समझा रही कैसे इसे कंप्लीट करना है। अब मेरे देवी भाई सज्जनों, मेरे भाई सभी जो यूपीएससी तैयारी कर रहे हैं ये सिविल सर्विसेज मेंस की, उनके लिए मैथ्स की बहुत बड़ी स्टोरी है। अगर आपको 1 अपान कहीं एच एन की वैल्यू अगर मैं पूछ लूं, एच एन की वैल्यू पूछ लूं, 1 अपान ए का 1 अपान ए ही रह जाएगा और जो एन है तो n term into a minus b upon a b क्या हो जाएगा n plus 1। ऐसे सारे क्वेश्चंस को कंसेप्ट कराने में मात्र आपको क्या करना चाहिए, बेसिक फंडामेंटल पता होना चाहिए कि आप इसे कैसे कंप्लीट कर पाओगे। अगर आपको ऐसे क्वेश्चंस को अगर लगाने में ज़्यादा वक्त की टाइम अगर नहीं लगती तो आप क्वेश्चन को समझने में भी ज़्यादा वक्त का टाइम मत लगाइएगा। अगर मैं अगले टॉपिक को बात करूं, अगले टॉपिक को मैं कैसे बात करूंगा वो आपके सामने मैं पेश करके दिखा रहा हूं। मैं यहां पर लिखा property of AM, GM and total HM। ऐसे अगर इन दोनों के बीच में मैं between two given number, between two given number भी दिया रहेगा, ऐसे बिटवीन टू गिवन नंबर, भाई आप बड़े ही शानदार, बड़े ही उम्मीद के साथ इस क्वेश्चन को लगा सकते हो कि आपको अगर पता है क्या, लेट ए कामा जी, आपको अगर इसमें पता है ए आपका लेट ए कामा क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा। और आप इस तरीके क्वेश्चन कैसे कंसेप्ट करोगे, and H R, and H R, ठीक है, the arithmetic geometric and harmonic and mean between Harmonic mean between two numbers A and B, A and B। बड़े ही शानदार, बड़े ही उम्मीद के साथ ये क्वेश्चन मैं बता रहा हूं कि two numbers A and B, अगर आपके पास कोई एरिथमेटिकल फार्मूला अगर हो तो वो आप मेरे पास शेयर कर सकते हो कि कैसे इसको कंप्लीट करना है। तो आप इस तरीके क्वेश्चन को then लगा करके तुरंत आप फाइंड करने की प्रैक्टिस डालेंगे तो पता होगा कि h equal to a plus b by 2 होता है। H equal to a plus b by क्या होता है, 2 होता है। मेरी सभी भावनाओं को समझने की प्रैक्टिस आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। और आपको a की वैल्यू a हो गया, GM की value g equal to root a b हो गया। अब यही चीज HM की बात हुआ था तो HM जो था वो अपान में, तो टोटल आपकी वैल्यू h equal to आपको पता क्या था कि 2ab अपान a plus b होता है, 2ab अपान a plus b होता है। अगर पहले कंडीशन में आप देखेंगे a आपका ऐसे, g आपका ऐसे और h आपका इस कंडीशन बना ले। सेकंड कंडीशन आपकी क्या कहता है, कभी कभी फॉर्म अगर जीपी को जी स्क्वायर AH बना ले इस तरीके से, तो g equal to root AH अगर बना ले तो आप a बोलोगे ऐसे, तो आप क्या बोल सकते हो, आप मात्र इतना बोलोगे ना कि इसकी जो कंसेशन होगी आपस में कैसी होगी, एकदम सेम टू सेम होगी। अगर इन सब के बीच का कोई एक इक्वेशन, अगर इन सब के बीच का कोई एक इक्वेशन अगर आप पुट ऑफ करेंगे तो ए वैल्यू आपकी x cube minus 3a, अगर देखेंगे ए आपका एक्स स्क्वायर प्लस अगर बना लिया तो 3gq बना लेगा अपान h बना लेगा। टोटल वैल्यू अगर x के ऊपर डिनोट्स कराता है तो ये आपका g q equal to 0 हो जाएगा। ए वैल्यू आपका जी क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, हो जाएगा। वेयर लिख सकते हैं आप, बड़े शानदार तरीके से लिखेंगे, where a equal to a plus b plus c by 3, a plus b plus c by 3 हो जाएगा। तो आपकी g की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो g की वैल्यू आप बोलोगे थ्राइस हो जाएगा total a plus b plus c by 3 के ऊपर डिनोट्स करा करके टोटल जो वैल्यू जो आपकी बनेगी। तो मेरे कुछ सज्जन लोग किसको डिनोट्स मानते हैं, तो ये वैल्यू आपकी टोटल क्या बनाएगी, यहाँ देखिएगा टोटल वैल्यू इसकी जो थ्राइस कंप्लीट करा करके ये रूट ए बी सी बना लेगा किसी कंसेशन के ऊपर। तो मेरे शानदार मेरे जितने भी क्वेश्चंस हैं तो आप बड़े ही उम्मीद के साथ यह दर्शा सकते हो कि अगर ए की वैल्यू इतना हो सकता है और जी की वैल्यू इतना हो सकता है तो एच की वैल्यू क्या होगी। तो एच की वैल्यू मात्र आप ए से कंसेशन करा सकते हो, 1/a हो जाएगा बड़े ही शानदार तरीके से, और 1/b है तो 1/b हो जाएगा, ए भी 1/b हो गया, और 1/c है तो 1/c हो गया, और आपकी टोटल 3 है तो आपकी टोटल 3 हो जाएगी। वैल्यू को समझने में बड़ी ही आसान, बड़े ही जबरदस्त और बड़े ही शानदार मैं टेक्निक आप लोगों के बीच में लाता रहता हूं। अगर कभी भी आपसे इस तरीके क्वेश्चन पूछ ले कि का 21 नंबर है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा बॉक्स बना के सेट ऑफ करा दे रहा हूं। 22 नंबर अगर पूछ ले नंबर ऑफ ई, अगर आपसे नंबर ऑफ अगर ई पूछ ले तो आप क्या आंसर दोगे? अगर आपसे नंबर ऑफ अगर ई पूछ ले तो आप क्या आंसर दोगे? आप मात्र इतना बता सकते हो E equal to आपका टोटल, E equal to आपका टोटल 1/1 factorial, 1/2 factorial, 1/3 factorial, 1/4 factorial, dash dash 1 upon की पावर n, जितनी भी वैल्यू अगर बना ले टोटल, अगर 1 की वैल्यू ना जाते हुए अगर यह इनफाइनाइट पर चला जाए तो आप एक तो भाई जब इसमें आप लिमिट लगाओगे ना, जब आप इसमें लिमिट लगा दोगे तो n आपका इनफाइनाइट बना लेगा और 1/n + 1 बना लेगा किसी भी because value को आपको प्रूव करा करके। तो आपकी पावर की अगर मैं बात करूं तो n आपका इनफाइनाइट टाइम है, तो आपकी वैल्यू इनफाइनाइट टाइम तक क्या हो जाता है, बिलोंग करा लेता है। ऐसे क्वेश्चन जबरदस्त तरीके से आपके मैथमेटिक्स में क्या किया है, पूछा है और पूछेगा पूरी उम्मीद के साथ क्या करेगा, क्वेश्चन को पूछेगा। आप लगा भी सकते हो इसे कैसे कंप्लीट करना है, इस तरीके क्वेश्चन को आपको कैसे कंप्लीट करना है आप इसे लगा भी सकते हो बड़े ही शानदार तरीकों से। ठीक है, आगे की ओर देखेंगे आपकी क्वेश्चन क्या है। आपको पता है क्या, जैसे आप लिख पाओगे 1 + x²/2 factorial, ऐसे लिखो, ठीक है, x plus 4/4 factorial, x upon 6 upon 6 factorial। ऐसे क्वेश्चंस को कंप्लीट कराने में अगर आप प्लस करके डैश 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 अगर इनफाइनाइट तक अगर आपका जाता है तो आप ये क्या बोल सकते हो कि समीशन वैल्यू होगी इसकी, जो इसकी समीशन जो वैल्यू होगी आपकी वैल्यू n equal to 0 बना लेगा। हाँ, अगर n equal to 0 बना लेगा, तो अगर a आपका इनफाइनाइट बनाएगा तो a आपको x power 2n हो जाएगा और नीचे कितना दिया है 2n factorial हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को अगर आप देखने में आपको उम्मीद दर्शाई जा सकती है तो आप मेरे भाई आप लेट क्यों करते हो। अगर आपके पास अगर ऐसे ही फोर्थ टर्म की वैल्यू अगर मैं पूछ लूं, अगर ई एक्स डैश करके ई इनवर्स एक्स अपान में क्या पूछ लूं, 2 पूछ लूं, आप ये बोलोगे गैपिंग बाई गैपिंग में अंतर हो रहा है x plus x power 3 3 factorial plus x power 5 5 factorial plus dash dash dash, total value क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। अगर आपकी वैल्यू इनफाइनाइट अगर हो जाएगा इनफाइनाइट ढंग तक, तो समीशन इसका क्या बनाएगा, तो समीशन आपको देख जैसे इसका क्या बनाया था n equal to 0 infinite total value x के पावर 2n और अपान क्या बनाया था 2n factorial ना। तो अगर x की पावर इस तरीके से अगर क्वेश्चन को बनाया था तो आप इस तरीके से बोल सकते हो कि सब कुछ वही रहेगा, मात्र चेंजिंग सब कुछ वही रहेगा, लेकिन मात्र चेंजिंग आएगी किसमें, तो आप देखिए बता रहा हूं 2n plus 1 हो जाएगा, 2n plus 1 factorial हो जाएगा, बस खत्म बाजार। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आपको क्या करता है मैथ में पूछता है। अब बाकी सारे मैथमेटिशियन क्या करते हैं, बौराए रहते हैं, क्वेश्चन को समझ में नहीं आता। तो बौराना नहीं है, बौखलाना भी नहीं है, आपको क्वेश्चन को लगाना है। E plus E inverse 1 की वैल्यू अगर आपके सामने 2 करके पूछ ले, अगर आपके सामने 2 करके पूछ ले, बाकी सारे स्टूडेंट अगर 1 प्लस 1 अपान 2 फैक्टोरियल, 1 प्लस 1 अपान अगर 2 फैक्टोरियल और 1 अपान 3 फैक्टोरियल अगर बना ले तो भी इसकी वैल्यू इनफाइनाइट स्तर तक तो जा ही सकती थी। अब मेरे बड़े भाई आप ये पूछोगे कि आपने ये 3 करके सर गलती कर लिया क्योंकि फैक्टोरियल 2 का बना रहा था, ये आपका 4 हो जाएगा। आपने सही चुना। इस तरीके क्वेश्चन को कैसे कंप्लीट किया जा सकता है। अगर इस पर बनाना अगर स्टार्ट करेगा समीशन इनफाइनाइट है तो n equal to 0 हो जाएगा और टोटल 2 2 फैक्टोरियल हो जाएगा, 2n factorial. ऐसे क्वेश्चन को कंप्लीट कराएंगे मात्र हम चंद क्षण में, और आपके सामने भी पेश करूंगा कि इसे कैसे कंप्लीट करना है। चलो आगे बढ़ता हूं। 6 नंबर की पॉइंट है। 6 नंबर में ये पूछ रहा है कि अगर ए आपका ई हो गया, ई इनवर्स 1 हो गया, अपान 2 हो गया तो क्या बनाएगा। गलतियां कर बैठे तुम, गलतियों में क्या रखा है, तो 1 प्लस आपकी value 1 upon 3 factorial plus 1 upon 5 factorial plus dash dash करके टोटल जो वैल्यू होगी आपके सामने जो पेश होगी वो आपका इनफाइनाइट ढंग तक हो जाएगा। और आप अगर इसे प्लस माइनस अगर लगाते हो तो ए वैल्यू आपको ऐसे आएगी और n equal to 0 हो जाएगा और 1 अपान 2n plus 1 हो जाएगा पूरी टॉपिक के साथ में। तो आप क्या बोलोगे अगर ऐसे अगर क्वेश्चन को देखेंगे तो आप ये कह सकते हो कि टोटल जो वैल्यू होगी आपकी, वो आप मेरे भाई आप ये बताते थे कि 1 अपान 1 फैक्टोरियल, ठीक है, 1/2 फैक्टोरियल, 1/3 फैक्टोरियल, क्योंकि 1 के टर्म में था ना, तो 1 के टर्म में था, अगर प्लस प्लस करके पूरी इनफाइनाइट अगर बना लेता है e -1 शोभा देगा। E -1 जब आपका शोभा देगा तो आप आगे के लिए भी ऐसे वैल्यू आप चूज कर सकते हो जो आपको वैल्यू पूछने में आसान होगी। अगर मैं आगे की तरफ बढ़ रहा हूं इस तरीके से, अगर मैं summation value set of box में कंप्लीट कर लूं, summation value set of box में अगर कंप्लीट कर लूं, अगर ए आपका इनफाइनाइट है मेरे दोस्तों, तो आप यह बोल सकते हो कि n equal to 0 तो हो ही जाएगा। जब आपकी n equal to 0 होगा तो आप ये बोल सकते हो कि 1/n plus 2 factorial, तो अरे मेरे बड़े भाई, तो 1/2 factorial plus 1/4 factorial plus 1/6 factorial plus infinite e -2 बनाएगा, e -2 बनाएगा विदाउट किसी कंसेशन में। अब आप ये पूछोगे कि सब आपने यहाँ 4 कर दिया, 3 क्यों किया? इस तरीके क्वेश्चन को कंसेप्ट ऑफ क्लियर करने में ऐसे क्वेश्चंस को आप अपना एक हथियार बना सकते हो क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अब मेरे बड़े भाई आपसे अगर कभी भी I x value अगर मैं पूछ लूं 9 नंबर वाला, और 9 नंबर में आपसे ये पूछूंगा ई ए एक्स की वैल्यू क्या होगी, ई ए एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो मेरे शानदार क्वेश्चन देने वाले, मेरे शानदार क्वेश्चन को समझने वाले हमारे प्रिय भाई बहन, आप ये देखेंगे कि a x upon 1 factorial हो जाएगा, a x square upon 2 factorial, a x cube upon 3 factorial dash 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 infinite. तो टोटल जो वैल्यू आपकी आएगी वो xn की पावर n होगी, n factorial बना लेगा, n factorial बनाएगा डैश। ऐसे क्वेश्चंस क्या करता है आपके सामने अगर पूछता है तो आप हिम्मत नहीं हारोगे, आप क्वेश्चन को लगातार तरीकों से क्या कर सकते हो, लगा सकते हो। कभी कभी क्या करता है, ए वाई पूछ लेता है, ई वाई लॉग ए पूछ लेता है। एक्स वाला क्वेश्चन नंबर 10 है, तो 10 देखिए क्या पूछता है, ए वाई पूछ लेता है आपसे, और आपसे ए वाई अगर पूछा तो आपको क्या मिलता है। अगर आप देखेंगे तो ई वाई हो जाएगा लॉग ए, आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, दिख रहा है, ठीक है, इसलिए मैं साइड में हो गया हूं। तो 1 प्लस अगर आप इसकी वैल्यू अगर चेक करेंगे तो आपकी वैल्यू लॉग वाई हो जाएगा, और जब लॉग आपका ई ए बना लेगा, लॉग ई ए और प्लस करके आप आगे की तरफ ये देख सकते हो कि प्लस मैं किया तो y square upon 2 factorial, y square upon 2 factorial. अब यहाँ पर देखिए क्या वैल्यू पूछा था, ए वैल्यू पूछा था 2 फैक्टोरियल पर था, तो लॉग ए ई का होल स्क्वायर बना लेगा, लॉग ई ए का होल स्क्वायर। ऐसे y3 अगर पूछेगा 3 factorial log E A का होल क्यूब, बढ़ता जाएगा जबरदस्त तरीके से, ठीक है, इस तरीके से बढ़ता जाएगा एकदम शानदार तरीके से। तो मैं थोड़ा सा रेस्ट लेता हूं क्योंकि 1 आवर का वीडियो आप लोगों के बीच में जा रहा है और आप बड़े उम्मीद के साथ इस क्वेश्चन को लगाएंगे और क्वेश्चन को समझेंगे कि इसे कैसे कंप्लीट करना है, ठीक है। आगे लॉगरिथम का रूल है, कुछ लॉगरिथम के रूल को समझाना है बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहद तरीके से, तो आप लोग वेट करिएगा, हैं, फिर देखता हूँ कैसे इसे कंप्लीट करना है, ठीक है।